अब हम देखते हैं क्योंकि हमने बीच में अब Hub डिवाइस लगा रखा है कि एग्जैक्टली Hub कैसे काम करती है। तो ये हमने चार एड्रेसेस दे रखे हैं, जैसे हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था और हमने देखा था पिंग भी कर रहे हैं। तो आपने प्लीज़ किस में चले जाना है, सिमुलेशन मोड में चले जाना है और यहाँ पे एक आइकन है उसको आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। थोड़ा सा हमें ये एक, एक यहाँ पे इंफॉर्मेशन आएगी। अब हम पिंग करके देखना चाहते हैं। एक तो था कि हम कमांड मोड पे जाके पिंग कर देते, एक हमारे पास यहाँ पे क्या है, ग्राफिक्स हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। ये मैं यहाँ पे कहाँ से करना है आपने, जहाँ इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। हमने यहाँ से क्या करना है, यहाँ पे पिंग करना है। तो पहले सोर्स पे क्लिक कर देना है, फिर जहाँ पे डेस्टिनेशन पे आप चार पे पिंग करना है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्या है, प्ले हैंड्स फ्री। तो हम देखते हैं कि ये सिस्टम जब यहाँ पे पैकेट भेजता है तो क्या होता है। अब आप देखोगे ये broadcast कर रहा है, मीन ये पैकेट आया, इन्होंने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, इसने क्या कर दिया, एक्सेप्ट कर दिया। तो फिर देखोगे वापस आता है, वापसी के टाइम फिर ये broadcast करता है। इसका मीनिंग कम्युनिकेशन तो इसने इसके साथ करना था, पर हमेशा Hub क्या करती है, जब Hub के पास पैकेट आता है वो हमेशा क्या कर देती है, वो ये नहीं देखता कि कहाँ जा रहा है पैकेट, किसके लिए, उसको unicast नहीं करता है। Hub हमेशा क्या करती है, जब भी पैकेट उसके पास आएगा हर एक पैकेट को वो क्या कर देती है, broadcast कर देती है। फिर इसको मैं दिखाता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब हमने एक बार ही पैकेट भेज दिया, अब तो इसको पता लग जाना चाहिए भी इसने पहला पैकेट कहाँ भेजा है। बट फिर अगेन अगर मैं उसको यहाँ से यहाँ पिंग करूँगा तो फिर अगर इसको हम ये करते हैं, फिर आप देखोगे यहाँ पे पैकेट आया, उसने क्या किया, ये फिर इस पे भेज दिया, इन्होंने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, इसने एक्सेप्ट कर दिया, वापस आया। इसका मीनिंग एट ए टाइम एक ही सिस्टम कम्युनिकेट कर रहा है, इनके पास ऐसे फालतू का ट्रैफिक पहुंच रहा है। तो Hub क्या करती है, Hub बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जो है अननेसेसरी जनरेट करती है, इसलिए आजकल ज़्यादातर हम Hub को यूज़ नहीं करते हैं। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फिर वापस रियल टाइम मोड में आ जाते हैं। मीन Hub का क्या प्रॉब्लम है कि Hub ने ये नहीं देखना, Hub अपने पास कोई भी एक टेबल मेंटेन करके नहीं रखते है। जबकि हम Switch में देखेंगे, Switch अपने पास एक बारी जब पैकेट जाता है तो वो, वो तो अगली बारी थोड़ा सा इंटेलिजेंस से बिहेव करती है कि भाई अपने पास इंफॉर्मेशन रख देती है कि भाई पैकेट किसकी तरफ जाना है, तो वो ज़्यादातर unicast करने की कोशिश करते हैं। पर इसमें जो hub की प्रॉब्लम क्या है कि hub के अंदर जब भी हम कुछ करते हैं, जब भी वो पैकेट hub के पास आएगा उसने क्या करना है, सब की तरफ भेज देना है वो उसे के। इसको समझने के लिए लेके चलना है कि सपोज मैं एक क्लास ले रहा हूँ, उसमें और पचास जीने हैं, ठीक है, तो कोई पर्सन बाहर से आता है, वो कहता है कि विपिन से मिलना है, ठीक है, अब विपिन मेरा नाम है तो मैं क्या करूँगा, रिस्पॉन्स करूँगा। बट क्या हो गया कि उसने जो आवाज़ लगाई वो मेरे को भी सुनी, पचास और लोगों को भी सुनी, तो वो पचासों भी डिस्टर्ब हो गए। अगले दिन फिर वही पर्सन फिर आता है, फिर वो आके कहता है कि भाई विपिन से मिलना है, ठीक है, फिर हम पचास जने डिस्टर्ब हो गए। जबकि चाहिए क्या था कि पहले दिन उसने क्या है कि जब उसने कहा कि विपिन से मिलना है, मैं बाहर चला गया तो उसने मेरे को रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए था, तो अगले दिन मेरे को इशारे से उसको बुला लेना चाहिए था कि भाई आप बाहर आ जाओ मत, तो उससे क्या है बाकी डिस्टर्ब नहीं होने थे। तो hub भी ऐसे है, अनइंटेलिजेंट डिवाइस है, वो क्या करता है, जैसे मेरे केस में मैंने कहा कि वो पर्सन आके पहले दिन भी उसने पूछ लिया विपिन कौन है, सेकंड दिन आके भी विपिन पूछ लिया, उससे सारे डिस्टर्ब हो गए। तो hub भी हमेशा क्या करती है, जब भी उसके पास ट्रैफिक है broadcast कर देती है, वो भी अपने आप सिस्टम जिनको नहीं चाहिए होगा वो रिजेक्ट कर देंगे, जिसको चाहिए होगा एक्सेप्ट कर लेंगे। बट ये सही मेथड नहीं है नेटवर्किंग का, ध्यान रखना। इसलिए हम बहुत ही कम hub यूज़ करते हैं, हम ज़्यादातर क्या करते हैं स्विचेस वगैरह यूज़ करते हैं। इसको अगले हम देखेंगे कि switch कैसे काम करती है। तो ये था कि hub हमारा broadcast करती है। अगर हम switch का थोड़ा सा बिहेवियर हम देखेंगे टोटली अलग है।